कर रहे हैं कि GeM और कॉमन सर्विस सेंटर और इंडिया पोस्ट के इस माध्यम से हम सरकारी प्रकरण को देश के आखिरी देश के आखिरी छोर पर बैठे हमारे जितने भी सेवा प्रदातक हैं, विक्रेता हैं या जो सामान बनाते हैं, उनको हम सरकारी प्रकरण में कैसे जोड़ें। तो इस चर्चा को आगे ले जाने के लिए हम आपके साथ बहुत संक्षेप में कुछ स्लाइड्स का प्रेजेंटेशन देना चाहते हैं, ताकि हम आपको GeM के बारे में बहुत ही सूक्ष्म तरीके से बता दें और आपके माध्यम से जो सेवाएँ और सुविधाएँ अब जनता तक पहुँचने वाली हैं प्रकरण को लेके, उसका भी आपको एक छोटा सा एक विवरण दे दें। तो आपकी अनुमति के साथ हम अपना एक ये दिखाना चाहते हैं प्रेजेंटेशन। पुलकित, आप हमारा प्रेजेंटेशन देख पा रहे हैं?
जी सर, मुझे आपका प्रेजेंटेशन क्लियरली दिख रहा है।
जी। सो, जैसे कि आप सब जानते हैं, Government e marketplace यानी सरकारी प्रकरण के बाज़ार, जिसको हम Government e marketplace बोलते हैं, ये वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय के तहत आता है। इस कार्यक्रम का लक्ष्य है कि आपको जो आखिरी छोर पर बैठे विक्रेता हैं, सेवा प्रदातक हैं, खरीदार हैं, सरकारी खरीदार, उन सबको इस प्रक्रिया में कैसे जोड़ें, उसके बारे में हम आप आपका कुछ समय लेंगे। तो जैसे कि आप जानते हैं कि ये एक जैसे अमेज़ॉन, फ्लिपकार्ट जैसी प्राइवेट मार्केट प्लेस यानी ई कॉमर्स पोर्टल्स हैं, उसी तरह से Government e marketplace सरकारी खरीदारों के लिए एक पोर्टल है। इस पोर्टल में जितने भी सरकारी खरीदार हैं वो केंद्र सरकार, राज्य सरकार, तमाम central public sector enterprises, departments, bodies, PSU, सब कोई अब जुड़ा हुआ है। साथ में अभी कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ और पंचायत को भी इसमें खरीद खरीदार के तौर पे जोड़े जाने का काम शुरू हो चुका है। जैसे कि आप जानते होंगे, जो सरकारी खरीद के नियम हैं उसकी रूल 149 के तहत तमाम केंद्रीय मंत्रालय, राज्य सरकार, विभाग, central public sector enterprises, autonomous bodies, ये सब जो भी सामान खरीदती हैं और या सेवाएँ लेती हैं, ये अब GeM के माध्यम से लेंगी। और GeM पे इन सबको जो खरीद की जो जो सुविधाएँ हैं, जैसे ई बिडिंग है, रिवर्स ऑक्शन है, डायरेक्ट प्रोक्योरमेंट है, ये सब आप इनको खरीद में अच्छा सौदा करने का मौका देती हैं। और इस सब प्रक्रिया में GeM विशेषता है वो ये है कि ये तीन से चलता है। इसका एक तो ये पारदर्शित है, ये दक्ष है और ये समावेशी है। एफिशिएंसी, ट्रांसपेरेंसी और इंक्लूसिवनेस। और जहाँ तक हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी ने कहा, ये करप्शन को हटाने के लिए क्या कहते हैं, सरकार प्रतिबद्ध है। और इसका मूल उद्देश्य ये है कि इसमें जितने भी मानव वो हैं, उसको जो इंटरवेंशन है वो दूर किए जाएँ। सो um, इसकी कुछ मेजर स्टैटिस्टिक्स आपके साथ शेयर करना चाहते हैं। इसमें करीब साठ हज़ार से ज़्यादा सरकारी खरीदार जुड़े हुए हैं। ये प्राइमरी खरीदार हैं, इनके तहत इनके नीचे करीब ढाई लाख सरकारी खरीदार हैं। सेलर्स और सर्विस प्रोवाइडर्स जो विक्रेता और सेवा प्रदातक हैं, करीब पचपन लाख जुड़े हुए हैं। इन्होंने करीब उनतीस लाख प्रोडक्ट इस पोर्टल पे किया हुआ है और कुल एक करोड़ तेईस लाख ऑर्डर अभी तक इस पे पूरे हो चुके हैं और इन पाँच सालों में तीन लाख छत्तीस हज़ार करोड़ का सौदा किया जा चुका है इस पोर्टल पे। सो अगर आप इस चित्र को देखेंगे तो इस चित्र के माध्यम से आपको दिखाना चाहते हैं कि जो ये जो government e marketplace portal है, इस पे एक तरफ सेलर्स और सर्विस प्रोवाइडर्स हैं, जिसमें ओईएम जिसको कहते हैं ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर, जो अपने अपना सामान खुद बनाते हैं या फिर अपने ब्रांड के नाम से बेचते हैं। दूसरे हैं रीसेलर, जो विक्रेता होते हैं, जो सामान उत्पादक से लेके उसको बाजार तक ले जाते हैं। फिर होते हैं सेवा प्रदातक, जो तमाम तरह की सेवाएँ देते हैं। साथ में इसमें social inclusion groups and sustainable OEM, जैसे महिला हैं, आदिवासी हैं, हमारे जो पिछड़े वर्ग के भाई बहन हैं, या फिर सूक्ष्म लघु उद्योग हैं, स्टार्टअप्स हैं, कारीगर हैं, बुनकर हैं, खादी और बैम्बू का सामान जो बनाते हैं, या फिर दिव्यांगजन हैं, सेल्फ हेल्प ग्रुप स्वयं सहायता समूह हैं, फार्मर प्रोड्यूसर कंपनीज हैं, कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ हैं, जो हमारे जो जो कैदी हैं उनके बनाए गए सामान, इन सबको GeM पे लाने का एक प्रयास है। और इस वेबसाइट की खासियत ये, इस पोर्टल की खासियत यह है कि हमने तमाम मंत्रालय और विभाग से डेटाबेस का इंटीग्रेशन किया हुआ है। जैसे आप अपना किसी कंपनी का इनकॉर्पोरेशन नंबर डालते हैं, C I N company identification number, तुरंत वो कंपनी की डिटेल्स आपको उसमें दिखा देता है। या फिर U I D A I आधार का है, बैंक का है, इनकम टैक्स का है, अगर आप अपने I F S C code bank का डालेंगे तो तुरंत आपके अकाउंट की डिटेल्स उसमें मिल जाएंगी कि कौन सा बैंक, कौन सी शाखा। अगर आप एम एस एम ई उद्यम डालते हैं तो आपका उद्यम वैलिडेट हो जाता है। इसी तरह स्टार्टअप का डिटेल डालते हैं, स्टार्टअप का हो जाता है। हम कॉमन सर्विस सेंटर के साथ अब जोड़ा है, जिससे कि आपके माध्यम से हम ये रजिस्ट्रेशन या पंजीकरण की जो सेवा है वो इन तमाम लोगों को जो गांव देश के आखिरी छोर पर बैठे हैं उनको उन तक पहुंचाने का काम है। साथ ही में इंडिया पोस्ट के साथ जोड़ा हुआ है, तो इंडिया पोस्ट पे भी ये सेवाएं उपलब्ध हैं। साथ ही जो लॉजिस्टिक्स, जो आप लोग अभी पैकेजिंग और लॉजिस्टिक्स की बुकिंग करते हैं, वो भी अब पोस्ट ऑफिस पे उपलब्ध हो जाएंगी। और आखिर में पंचायत, पंचायत यानी जो।
पंचायत सामान खरीदती है, उनको भी इसमें जोड़ने का प्रयास किया गया है। तो और दूसरी तरफ अगर देखें तो सरकारी खरीदार जैसे हमारे central ministries and C P S Us हैं, रेलवेज है, डिफेंस है, सर, राज्य सरकार हैं, महानगर पालिकाएँ हैं या फिर पंचायत हैं, कोऑपरेटिव सोसाइटी है, ये सब खरीदार हैं। तो जो भी ये सामान खरीदती हैं वो ये सब इसी पोर्टल पे खरीदती हैं और जो हमारे सेवा प्रदातक हैं या उत्पादक हैं या, या विक्रेता हैं, वो सब अपना सामान GeM पे रजिस्टर आपकी मदद से कर सकते हैं और फिर कैटलॉग बना के ये प्रोडक्ट इनको उपलब्ध करा सकते हैं। तो जो भी इनकी ज़रूरत होगी, चाहे वो क्या कहते हैं देश प्रदेश हो या जिला हो या फिर ब्लॉक या पंचायत लेवल तक जो भी प्रकरण होगा वो इस पोर्टल के माध्यम से हो जाएगा। इसमें सबसे बड़ी खासियत यह है कि जो फ़ायदे हैं विक्रेताओं को, वो ये हैं कि वो एक छत के नीचे सारे सरकारी खरीदारों से संपर्क कर सकते हैं। ये one stop shop for all bids, कोई भी सरकार कहीं भी बिड निकाल रही है वो इस पोर्टल पे उनको उपलब्ध हो जाएगी। ये तथा रिवर्स ऑक्शन, अगर कोई बोली लगवाना चाहता है तो वो भी इस पोर्टल पे सेवाओं और सुविधाओं के लिए मुमकिन है। डायनामिक प्राइसिंग यानी कि जो विक्रेता है या उत्पादक है वो कभी भी अपना प्राइस अगर कच्चे माल के कीमत में कहीं भी उतार चढ़ाव होता है तो वो अपनी सामान का दाम तुरंत बदल सकता है। अगर नया प्रोडक्ट कोई नया चीज़ बनाई है तो वो भी इस पे कैटेगरी बना के डिस्प्ले कर सकते हैं। आपको एक डैशबोर्ड दिया जाता है जितने भी सेलर्स हैं, ताकि वो अपनी खरी अपनी बे, जो जो भी सामान उन्होंने बेचा है या फिर कितना पाइपलाइन में है उसकी जानकारी भी उनको उपलब्ध हो जाती है। और कोई भी डेवलपमेंट होता है उसकी भी जानकारी उपलब्ध हो जाती है। तो इस तरह से जितने भी खरीदार हैं उनको इस पोर्टल से जुड़ने में बहुत फ़ायदे हैं। ये पोर्टल पे कोई सेवा शुल्क, सुविधा शुल्क या प्रसंस्करण शुल्क नहीं लगता है जब तक कि आप 20 लाख रुपए की सालाना या एक खरीद तक की मूल्य का वो सीलिंग टच नहीं करते हैं। अगर आप 20 लाख से ऊपर का सौदा करते हैं तो पॉइंट एक एक सर्टन परसेंटेज आपको रेवेन्यू पॉलिसी के तहत GeM को देना पड़ता है। तो ये तो थी एक जस्ट एक झलक इस मार्केट प्लेस की। और इस मार्केट प्लेस में हमने करीब 19 बैंकों के साथ इंटीग्रेशन किया हुआ है। कोई भी बैंक इस पोर्टल से जो जुड़ा हुआ है तो वो सेलर के खाते को तुरंत मैप कर सकता है और जो भी खरीद का जो भुगतान होता है वो सीधे विक्रेता, उत्पादक या सेवा प्रदाता के खाते में जाता है। GeM इसमें का इसमें कोई भाग नहीं होता है।
अब जैसे कि आप देख सकते हैं कि पिछले कई सालों में जो खरीद की जो तेज़ी से वृद्धि हुई है 2017 में 422 करोड़ का सौदा हुआ था, अगले साल 6188 करोड़ का हुआ था, उसके अगले साल 17,000, 22,000, अड़तीस हज़ार और पिछले इस गत वर्ष में एक लाख छः हज़ार करोड़ का सौदा इस पोर्टल पे पूरा किया गया था। और जहाँ तक आप देख सकते हैं सेवा जो मतलब सामान का जो सौदे तय किए गए थे, सिर्फ इस साल में अस्सी हज़ार करोड़ से भी ऊपर का सौदा हुआ था। साथ ही सेवाएँ जिस तरह की जैसे कैंटीन केटरिंग सर्विस है, सिक्योरिटी गार्ड है या फिर हाउस कीपिंग है, तमाम सेवाएँ सफाई कर्म सेवाएँ हैं, आईटी सेवाएँ हैं, उन सब की कीमत चौबीस हज़ार करोड़ मूल्य के सौदे तय किए गए थे। जहाँ तक कि खरीदारों की वृद्धि हुई है, आप देख सकते हैं कि सत्रह दो हज़ार सत्रह में दो हज़ार दो सौ अट्ठाईस हुए थे और आज की तारीख में करीब फिफ्टी थ्री थाउजेंड से भी ज़्यादा सेलर्स जुड़ गए हैं, साथ सॉरी बायर्स। और साथ ही खरीदार जैसे ग्रोथ ऑफ सेलर्स देख लीजिए, ये शुरुआत में मात्र दो चार हज़ार दो सौ निन्यासी four thousand two hundred ninety nine sellers थे और आज की तारीख में पैंतालीस लाख से भी ज़्यादा सेलर इस GeM पे जुड़ चुके हैं। यहाँ आपको दिखाना चाहते हैं कि जितने भी सूक्ष्म लघु उद्योग हैं, पूरे देश भर में करीब छः करोड़ सूक्ष्म लघु उद्योग हैं, तो हर राज, राज्य से भी बहुत सूक्ष्म लघु उद्योग इस पोर्टल पे जुड़ रहे हैं और इनका योगदान ये है कि कुल खरीद का करीब पचपन प्रतिशत इसकी पूर्ति हमारे सूक्ष्म लघु उद्योग बंधुओं से होती है। तो ये अपने आप में एक बहुत गर्व की बात है कि हमारे सूक्ष्म लघु उद्योग को पहली बार इस टेक्नोलॉजी के माध्यम से सरकारी प्रकरण में एक अच्छा खासा पहचान बनाने का मौका मिल रहा है और आने वाले दिनों में जब आपका सहयोग और योगदान मिलेगा तो ये न, जो आंकड़ा है पचपन से करीब पचासी प्रतिशत तक जुड़ने की आशा हम करते हैं। सो, इसी संदर्भ में हम आपको बताना चाहते हैं कि जो आखिरी छोर पे बैठे हमारे खरीदार, सरकारी खरीदार हैं या फिर उत्पादक, सेवा प्रदातक और विक्रेता, उन तक को, उन सबको सरकारी प्रकरण में जोड़ने के लिए हमने 18 मई 2022 को एक समझौता या एमओयू किया था, जिसमें कॉमन सर्विस सेंटर और डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट भी हमारे सहयोगी बन के इस एमओयू या इस एग्रीमेंट में शामिल हुए थे। ये जैसे कि आप चित्र में देख सकते हैं, श्री संजय राकेश जी जो एमडी और सीईओ कॉमन सर्विस सेंटर के हैं, श्री अजय कुमार रॉय जो chief general manager parcel directorate department of post के हैं और हमारे श्री पी के सिंह सर जो सीईओ GeM के हैं। इन तमाम लोगों ने एक एमओयू साइन किया था। इस एमओयू की खासियत इस टेबल पे है जो एक्चुअली आपकी स्टोर की स्टैंडी भी बन के आएगी। इसमें बायर रजिस्ट्रेशन कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ के लिए कोई शुल्क नहीं है, पचास रुपये GeM कॉमन सर्विस सेंटर को देगा और वो फिर आप, आगे आपकी सेवाओं का भुगतान करेंगे। इसमें आपको primary ID, secondary buyer ID बनानी होगी, creation, manage divisions, post, assignment of roles, ये तमाम चीज़ें हैं जो जिसके लिए ट्रेनिंग मॉड्यूल भी बना हुआ है और पुलकित जी ने शायद आपके साथ साझा भी किया था साल के शुरुआत में, करीब जून जुलाई में जब ये तैयार हुआ था। और उसके बाद दूसरी सेवा है जो जिसको हम सेलर रजिस्ट्रेशन और अकाउंट अपडेशन बोलते हैं। तो इसका भी आप कोई शुल्क किसी विक्रेता, उत्पादक या सेवा प्रदातक से नहीं लेंगे। हर महीने हमको एक रिकन्सिलिएशन मिलेगा, जितने भी सफल रजिस्ट्रेशन हो गए उसके हिसाब से एक शुल्क हम कॉमन सर्विस सेंटर के साथ साझा करेंगे और वो फिर आगे उन उन वीलीज के साथ शेयर करेंगे जिन्होंने वो रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करी है। तो इसका मूल्य सौ रुपये है, ये भी GeM कॉमन सर्विस सेंटर को देगा और वो आगे आपको देंगे। इसमें बेसिकली शुरुआत आपकी केवाईसी वेरिफिकेशन जो ऑनलाइन होगी, फिजिकल नहीं। साथ में आपको इनकम टैक्स रिटर्न का पुष्टिकरण करना होगा। जैसे ही आप आईटी रिटर्न का एक्नॉलेजमेंट नंबर डालेंगे वो डिटेल्स आपको मिल जाएंगे। साथ ही उद्यम रजिस्ट्रेशन, डीपीआईआईटी अगर स्टार्टअप है, जीएसटीआईएन अगर जीएसटी है, M C A twenty one FSSAI certificate, ये तमाम चीज़ें हैं जिसका वीडियो अभी वॉइस ओवर अभी थोड़ी देर में आपको चला के दिखाया जाएगा। और साथ ही आप इन तमाम सेलर और सर्विस प्रोवाइडर्स का ऑफिस एड्रेस और बैंकिंग डिटेल्स भी पूरा करेंगे। इस सेवा की कुल शुल्क सौ रुपये है जो सफल पंजीकरण करने के बाद आपको उपलब्ध कराई जाएगी। तीसरी सेवा है प्रोडक्ट और service catalogue upload and management. ये ऐसी सेवा है जिसमें जो सेवा प्रदातक है या फिर विक्रेता है या उत्पादक है वो खुद आपको इसका भुगतान करेगा। इसमें ब्रांड अप्रूवल, ओईएम पैनल ये सब बनेगा। साथ ही हर प्रोडक्ट की तीन फोटोएं खींची जाएंगी और अपलोड करेंगे आप। और वेंडर असेसमेंट होती है, एक एमआरपी डिक्लेरेशन लेटर होता है और कुल मिला के इसको सफल प्रोडक्ट कैटलॉग लिस्टिंग में आपको सहयोग करना होगा, जिसके लिए आपको दो सौ रुपये सेलर से या सर्विस प्रोवाइडर या उत्पादक, सेवा प्रदातक या फिर विक्रेता से लेने होंगे। और आखिर में एक वैल्यू एडेड सर्विस है जिसमें पैकेजिंग और लॉजिस्टिक्स, जो भी सामान जिसका ऑर्डर मिलता है उसको अगर सामान अपना कहीं भेजना है, पैकिंग की सुविधा उसके पास नहीं है या कोई आस पड़ोस में डाकखाना नहीं है, तो वो आपके कॉमन सर्विस सेंटर पे आके अपने ऑर्डर का पैक करा के और वहीं से बुक करा के शिप कर सकते हैं। ये सेवा भी आप पहले से भी दे रहे हैं और आप GeM के ऑर्डर के लिए भी आप ये सेवा जोड़ेंगे, जिसका जो भी खर्चा होगा वो सीधे आप उनसे सेलर से लेंगे।
तो इस, इन सब के बीच में हमने ये भी ध्यान में रखा है कि जो भी सेवा हम आपके माध्यम से आखिरी छोर पर बैठे लोगों को उपलब्ध कराएँगे, उसके लिए कुछ रिवॉर्ड या इंसेंटिव का भी हमने वो किया है। तो जितने भी कॉमन सर्विस सेंटर के वी हैं और पोस्ट ऑफिस के जो सी एस सी ऑपरेटर है, उनको उनकी परफॉर्मेंस पे जिन, जिसका माध्यम है promotion of e commerce activities at their respective block, district and state level, उसको हम चिन्हित करेंगे। साथ में जो सब, सबसे ज़्यादा बायर और सेलर रजिस्ट्रेशन करेंगे वी और पोस्ट ऑफिस के सी एस सी और प्रोडक्ट और सर्विस कैटलॉग अपलोड करेंगे, उनको हर साल हमारे जो वार्षिक वो होता है, वार्षिक दिवस होता है जो आठ और नौ अगस्त को होता है दिल्ली में, उसमें हम उनको क्या कहते हैं, बुलाएँगे और उनको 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 पहचान कराएँगे कि इन, सबसे ज़्यादा registration product catalogue upload इन वी ने किया है। साथ ही हम कॉमन सर्विस सेंटर के साथ और इंडिया पोस्ट के साथ काम करेंगे ताकि इन जो टॉप परफॉर्मिंग सी एस सीज और स्टाफ है उनको मास्टर ट्रेनर बनाने बनाएँगे और GeM बूट कैंप में भी उनको इनवाइट करेंगे। और आखिर में जो भी जो सफल कहानियाँ होंगी वो आपके माध्यम से उनको हम GeM एम्बेसडर के तौर पे आगे ले जाएँगे। तो ये रिवॉर्ड्स एंड इंसेंटिव्स था। तो ये है आपका स्टोर का बैनर। ये बैनर GeM सर्विस सेंटर या GeM से सुविधा केंद्र, इसमें आप अपना नाम, शहर, क्या कहते हैं, जिला, state, email ID, contact number डालेंगे। ये आपके डेस्कटॉप बैनर होंगे जिसमें साफ-साफ लिखा है कि जो कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ का बायर रजिस्ट्रेशन होगा उसका आप कोई शुल्क नहीं लेंगे, जो सेलर रजिस्ट्रेशन और अकाउंट अपडेशन का होगा उसका भी कोई शुल्क नहीं लेंगे, और लेकिन जो कैटलॉग अपलोड होगा उसका आप दो सौ रुपये उस सेलर या सर्विस प्रोवाइडर से लेंगे, और पैकेजिंग और लॉजिस्टिक्स का जो भी खर्चा आएगा उसका पैकेज करने में या उसका शिप करने में वो भी आप एक्चुअल पे लेंगे, उसमें कोई दो राय नहीं है। इसके साथ साथ हम आपको ये बताना चाहते हैं कि इस पोर्टल की खासियत यह है कि हम उन वर्गों को, उन विक्रेता वर्ग को आगे बढ़ाना चाहते हैं जो पहले कभी सरकारी प्रकरण में नहीं जुड़े थे, जैसे कि महिलाएँ हैं। तो महिलाएँ बहुत सारा काम करती हैं, स्वयं सहायता समूह चलाती हैं, अपना घर चलाती हैं और छोटे-छोटे उद्योग से अपनी परिवार का पोषण करती हैं। तो इन महिलाओं को भी इस प्रकरण में जोड़ा जा रहा है, जिसके तहत महिला द्वारा बनाए गए सामान को अलग से चिन्हित किया जाएगा। आप सब जानते हैं कि मिनिस्ट्री ऑफ एमएसएमई ने महिलाओं के लिए तीन परसेंट आरक्षित किया है सरकारी प्रकरण में। ये वो महिलाएँ हैं जो उद्यम पंजीकृत हैं, तो आपके माध्यम से हम इन महिलाओं की उद्यम पंजीकृत कराएँगे और फिर GeM पे रजिस्टर करके इनको तीन परसेंट का जो आरक्षित प्रकरण है वो दिलाने में इनका सहयोग करेंगे।
साथ में जो स्वयं सहायता समूह है उनके लिए एक अलग सरस कलेक्शन का एक स्टोर बनाया गया है। तो इसमें खासियत यह है कि हम अलग अलग, जैसे आप किसी भी सुपरमार्केट में जाते हैं या मॉल में जाते हैं, अलग अलग स्टोर होते हैं, तो उसी तरह से ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म पे भी हमने ये स्टोर बनाए ताकि अगर आप इन विशेष विक्रेता वर्ग को प्रोत्साहित करना चाहते हैं तो कोई भी सरकारी खरीदार इनसे ऑर्डर पूरा करवाने में वो कर सकता है, ऑर्डर सेवा दे सकता है। और जिन जब इनको ऑर्डर मिलेंगे तो जाहिर है इनका मनोबल बढ़ेगा, ये और आगे आएंगे और ज़्यादा से ज़्यादा अपने प्रोडक्ट को इस पोर्टल पे लाने में सहयोग करेंगे। स्टार्टअप्स का एक अलग है, जो हमारे आदिवासी भाई बहन हैं जिन्होंने जंगल के बनाए सामान को आकर एक रूप दिया है, उसको भी हम दर्शाएंगे। हैंडलूम और हैंडीक्राफ्ट की एक विशेष कैटेगरीज और एक मार्केट प्लेस बना हुआ है, तो इसमें भी जो हमारे बुनकर हैं, भाई हैं या फिर हमारे हस्तशिल्प कारीगर हैं, वो भी अपना सामान लिख सक लिस्ट कर सकते हैं। और आखिर में खादी और बैम्बू का भी प्रावधान इसमें दिया गया है। तो ये तो था सामाजिक समावेश। और इसका सबसे बड़ा दो इस पोर्टल का सबसे बड़े दो फायदे ये हैं कि हम एक तो आपको एक एक ऐसे वैश्विक बाजार से जोड़ रहे हैं जो पहले कभी आ, आ, सब लोगों को उपलब्ध नहीं था। जिसके पास जानकारी थी, जिसके पास साधन था और सामर्थ्य था, वो आ, सरकारी प्रकरण में अपना दबदबा बनाता था। लेकिन ऑनलाइन होने के बाद अब छोटे से छोटा उद्यमी, दूर बैठा हमारी महिला उद्यमी, ये सब लोग उसी प्रकरण का हिस्सा बन सकते हैं जो पहले कभी उनके लिए उपलब्ध नहीं था। और ये हमने उस इस जो तरीका अपना है उससे आउटलेट स्टोर बना के इनको अलग विशेष वो करने का मौका दिया है। साथ में इनकी प्रोडक्ट कैटेगरी लिस्टिंग हमने बहुत ही कम स्पेसिफिकेशंस के साथ डाला है। हमने उद्यम रजिस्ट्रेशन के साथ इंटीग्रेशन किया है, तो जब कभी कोई उद्यम में जुड़ता है और अपना स्वेच्छा से GeM पे रजिस्टर होने की अनुमति देता है तो उद्यम प्राप्त नंबर प्राप्त होने के बाद वो रिकॉर्ड हमको मिल जाता है और फिर हम आपके माध्यम से उसको रजिस्टर कराएंगे, अगर वो नहीं करता है तो। तो ये 2020 में शुरू हुआ था और आज की तारीख में करीब 40 लाख ऐसे सूक्ष्म लघु उद्योग हैं जिनका पंजीकरण अभी करना बाकी है। ये जानकारी हम कॉमन सर्विस सेंटर को उपलब्ध कराएंगे ताकि वो फिर जिला और ब्लॉक लेवल पे आपकी मदद से इनको पंजीकरण कराने में, पंजीकृत करने में सहयोग करें और इसको पूरा करें और जिस इसका जो शुल्क लगता है वो आपको प्राप्त हो। और तो इसमें जो भी जुड़ जाएगा उसको फिर उतना वो सेवा का जो भी चार्ज होता है वो मिल जाएगा। दूसरा हमने ये भी किया है कि अगर GeM पे अगर कोई ऑर्डर किसी को प्राप्त होता है और ऑर्डर प्राप्त होने के बाद जो कच्चा माल के लिए जो पूंजी निवेश चाहिए होता है वो अक्सर एक बहुत बड़ी चुनौती बन के रह जाता है और कई लोग इस चुनौती को पूरा नहीं कर पाते। तो उसके लिए हमने कई बैंकों के साथ एक GeM सहाय एप्लीकेशन शुरू की है। इस एप्लीकेशन की मदद से जैसे ही आपको ऑर्डर मिलता है उसकी इनवॉइस के के बेसिस पे आप किसी भी बैंक, 19 बैंकों से आप क्या कहते हैं, शॉर्ट टर्म लोन ले सकते हैं। लोन भी नहीं, हम ये कहेंगे एक ब्रिज, इसको कहते हैं कि जो पूंजी निवेश चाहिए तो पहले बैंकों के पास आपको कुछ गिरवी रखना पड़ता था, लेकिन अब इस सहाय एप्लीकेशन के माध्यम से आपको जैसे ही ऑर्डर मिलता है उस इनवॉइस के बेसिस पे आपको लोन मिल जाएगा। तो आप कई ऑर्डर उठा सकते हैं एक साथ और इस सुविधा के माध्यम से उस ऑर्डर के लिए जो कच्चा माल या जो भी आपको खर्चे करने हैं वो पूरा करने में आपको आसानी से मदद मिल जाएगी। ये सब ऑनलाइन होता है, आपको किसी बैंक की शाखा में जाके कोई एप्लीकेशन देने की ज़रूरत नहीं है। महिला उद्यमियों के लिए हमने तीन परसेंट आरक्षित रखा है जो सरकार ने किया है और क्या कहते हैं, जो हमारे विशेष वर्ग के भाई बहन हैं उनके लिए चार परसेंट उपलब्ध है। तो इसी के साथ आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद जो आपने इतना अपना बहुमूल्य समय दिया इस कार्यक्रम में शामिल होके और इस चंद जानकारी को प्राप्त करने के लिए। अब हम अनुरोध करेंगे कि हमारे जो पुलकित जी हैं वो एक वॉइस ओवर चलाएँ और आपको इसमें पंजीकरण कैसे करते हैं उसके बारे में जानकारी दें। और हमारी कोशिश यही रहेगी कि आने वाले दिनों में हम एक और आपसे मुलाकात करें ऑनलाइन, ताकि हम आपके जो भी मन में सवाल हैं वो उसकी उसकी उसका जवाब दें, उसको आपको पूरी तरह से आश्वस्त कराएँ और आपको पूरी प्रॉपर ट्रेनिंग भी प्राप्त हो जाए, ताकि जब ये सेवा इस आने वाले हफ्ते दो हफ्ते में जब शुरू होगी तब आपको पूरी जानकारी होगी और आप जल्द से जल्द ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को GeM पे और सरकारी प्रकरण में जोड़ने में कामयाब होंगे। धन्यवाद।
Thank you so much sir, thank you Anurag sir. और आपने जिस तरीके से इस सर्विस के बारे में लोगों को समझाया है, आपका बहुत बहुत धन्यवाद इस चीज़ के लिए। uh, कुछ सवाल जो वीएलईज अक्सर मुझसे पूछते हैं GeM से रिलेटेड, वो ये है कि हमें किस तरीके का फ़ायदा GeM को एज अ सेलर बन के, जब कोई सेलर अपने आप को रजिस्टर करा रहा है, एक वीएलई खुद को भी रजिस्टर करा सकता है एज अ सेलर, उसके कुछ फ़ायदे सर ज़रूर एक बारी बताएँ अगर आपके पास दो मिनट है तो।
जी ज़रूर।
और हमें एक बारी जो बायर रजिस्ट्रेशन है उसके बारे में भी ये बताइए कि कोऑपरेटिव सोसाइटी का कि हमारे से डिमांड क्या है, हम किस तरीके से उनकी और मदद कर सकते हैं कोऑपरेटिव सोसाइटी को रजिस्टर।
ज़रूर ज़रूर। शुरुआत हम बायर से करते हैं। तो जैसे कि आप जानते हैं कि एक जून 2022 को जो भारत सरकार की कैबिनेट थी उसने ये स्वीकृति दी कि जितने भी सहकारिता समिति सहकारिता सहकार समितियाँ हैं उनको भी GeM पे एक खरीदार के तौर पे आने का मौका दिया जाए। और इसमें शुरुआत में उन सहकारिता समितियों को मौका दिया जा रहा है जिनका टर्नओवर या इनके डिपॉजिट 100 करोड़ से ऊपर हैं और इनका क्या कहते हैं क्रेडिट रेटिंग ए प्लस है जहाँ भी उपलब्ध है, सॉरी ऑडिट रेटिंग। तो इसके तहत करीब 150 मल्टी स्टेट कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ और करीब 523 सिंगल स्टेट कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ को जोड़ा गया था। और इसमें से कई कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ सिंगल स्टेट और मल्टी स्टेट दोनों इसमें पंजीकृत हो गई हैं, लेकिन अभी भी ऐसी बहुत सारी कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ हैं जिनको आपकी मदद चाहिए ताकि वो अपना पंजीकरण पूरा कर सकें। तो ये जानकारी हम पुलकित जी के साथ साझा करेंगे और उन आप सबसे अनुरोध है कि आप इन कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ अगर ये आपके जिला या आपके ब्लॉक में हैं तो एक बार इनसे आप संपर्क करें और इनसे इनका प्राइमरी रजिस्ट्रेशन शुरू करने का प्रकरण पूरा करें। इसके लिए जो भी जो सेवा मूल्य तय की गई है वो हर सक्सेसफुल यानी सफल पंजीकरण पे आपको उपलब्ध करा दी जाएगी। आपको किसी से पैसे लेने की ज़रूरत नहीं है जैसे आप पहले वॉलेट से लेते हैं। इसमें बल्कि उल्टी तरह से है कि GeM कॉमन सर्विस सेंटर को देगा और फिर वो आपके और सीएससी के बीच में जो भी जो है उस हर सेवा का मूल्य उपलब्ध करा देगा।
जी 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 जी।
वो पुलकित जी आपको ज़्यादा अच्छे से बता देंगे।
वो मैं ट्रेनिंग में उनको बता भी चुका हूँ कि, कि बाय रजिस्ट्रेशन में वीएलई का कट ऑफ चालीस रुपये है और एज अ सेलर अगर आप रजिस्टर कर रहे हैं तो उसमें अस्सी रुपये मिलेगा वीएलई को। वो जी आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं।
जी। हम्म।
अ, सर सेलर में जैसे हमारा कोई अ, हम मुझसे सवाल ये पूछा जाता है कि कभी लाइक बीच में कोई हमारे पास होलसेलर है जिसके जो होलसेलर जो आते हैं वो भी अपने आप को रजिस्टर करा सकते हैं जिनका अपना खुद का वेयर हाउस है, अपनी जो होलसेलर है और फिर वो आगे किसी दूसरे को अपना प्रोडक्ट बेचते हैं ताकि जिसमें डिस्ट्रीब्यूटरशिप हट जाती है, डिस्ट्रीब्यूशन को हम हटा दिया जाता है, तो उसको हम क्या कह सकते हैं?
जी आपने हाँ आपने बहुत सही पूछा। तो GeM पे दो वर्ग हैं। एक तो उत्पादक है जिसको हम ओईएम कहते हैं, ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर।
जी।
ये वो वर्ग है जो अपने नाम से सामान बेचता है। अगर आप जैसे फ्रिज ले लें, गोदरेज का फ्रिज है, तो गोदरेज फ्रिज जो है वो एक उत्पादक है, वो ओईएम है, लेकिन वो मार्केट में अपने रीसेलर के माध्यम से बेचता है। आपने कभी देखा नहीं होगा कि गोदरेज का स्टोर खुला है। गोदरेज द्वारा अपॉइंटेड रीसेलर होते हैं। और इसके साथ साथ ऐसे भी रीसेलर होते हैं तो हर चीज़, हर तरह का सामान बेच रहे हैं, जैसे स्टेशनरी है, कागज़ भी है, पेंसिल भी है, पेन भी है, हर तरह की चीज़ें हैं, तो उसके लिए मतलब कोई भी सामान बेच सकता है, तो उसको हम रीसेलर मानते हैं। और जो अपने नाम से बेच रहा है, जैसे मोटर व्हीकल है, जैसे मारुति की सियाज है या कोई भी टोयोटा है, ये सब लोग सिर्फ अपने नाम से बेचते हैं, तो इनको ओ ई एम बोलते हैं। तो ये तो फ़र्क हो गया ओ ई एम और रीसेलर में। और इनको जो फ़ायदे हैं,
क्या तो क्या सर हम एक ओईएम को भी रजिस्टर कर सकते हैं एज अ सेलर या?
क्यों नहीं, क्यों नहीं, क्यों नहीं? तो ओ ई एम का फ़र्क सिर्फ इतना होता है कि वो अ, अपने नाम से सामान बना रहा है और उसके पास बनाने की सेवा सुविधाएँ हैं। अगर कई बार ऐसा भी होता है कि हम आधा माल बना रहे हैं और आधा माल कहीं और से मंगवा रहे हैं, तो वो भी ओ ई एम है, एज लॉन्ग एज उसके पास ट्रेडमार्क सर्टिफिकेट हो, और वो ट्रेडमार्क सर्टिफिकेट उसी वर्ग का होना चाहिए। अगर आप अम, कार बनाने का ट्रेडमार्क सर्टिफिकेट है आपके पास या मारुति का ट्रेडमार्क सर्टिफिकेट है, तो आपको वो सर्टिफिकेट ऑटोमोबाइल या गाड़ी बनाने के उस कैटेगरी में मिला होगा। तो जब हम ये सर्टिफिकेट देखते हैं तो हम इसके बेसिस पे आपको उस कैटेगरी में ओ ई एम बना देते हैं।
जी, thank you so much sir.
हाँ,
So sir I think जैसे जैसे हम इस GeM प्रोसेस को आगे बढ़ाते जाएँगे, हमारे कुछ कुछ uh, सवाल जो हैं वो भी आपसे uh, बढ़ते रहेंगे।
ज़रूर
ट्रेनिंग का सेशन हमने बहुत अच्छे से बायर और सेलर का कंप्लीट किया है अभी, और uh, आपके आज प्रेजेंस के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
जी।
Thank you sir. मैं
धन्यवाद, धन्यवाद और थैंक यू।
Thank you sir.